Hello students, welcome back to my YouTube channel Art Srijan Classes. मेरा नाम रंजना गुप्ता है और आज हम आप लोगों को UPTGT ART 1999 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराएंगे। इसके पहले वाले वीडियो में हम आप लोगों को 50 क्वेश्चन तक सॉल्व करवा चुके हैं। आज हम 51 क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। तो चलते हैं 51 क्वेश्चन की ओर। 51 क्वेश्चन है, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के कलाकार हैं। फर्स्ट ऑप्शन है तैयब मेहता, सेकेंड ऑप्शन है हैबर, थर्ड ऑप्शन है गुलाम शेख, फोर्थ ऑप्शन है गायतोंडे। तो इसका राइट आंसर होगा, क्या होगा? गायतोंडे। फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, गायतोंडे। इनका पूरा नाम जो है वासुदेव शांतु गायतोंडे है। ठीक है, इनका पूरा नाम क्या है? वासुदेव शांतु गायतोंडे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप की स्थापना कब हुई? फर्स्ट ऑप्शन है 1942, थर्ड सेकेंड ऑप्शन है 1948, थर्ड ऑप्शन है 1950, फोर्थ ऑप्शन है 1954। तो इसका राइट आंसर होगा 1948, सेकेंड ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, समीक्षावादी कलाकार कौन है? फर्स्ट ऑप्शन है रणवीर सिंह बिष्ट, सेकेंड ऑप्शन है N K Khanna, third option है रामचंद्र शुक्ल, फोर्थ ऑप्शन है मदन लाल नागर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल को समीक्षावादी कलाकार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्ण खन्ना की चित्रकला में किस शैली का प्रभाव दिखाई देता है? क्या कह रहा है? कृष्ण खन्ना की चित्रकला में किस शैली का प्रभाव दिखाई देता है? फर्स्ट ऑप्शन है अपभ्रंश शैली, सेकेंड ऑप्शन है मुगल शैली, थर्ड ऑप्शन है राजस्थानी शैली, फोर्थ ऑप्शन है दक्षिणी शैली। तो कृष्ण खन्ना की चित्रकला में किस शैली का प्रभाव दिखाई देता है? दक्षिणी शैली का। यहाँ फोर्थ ऑप्शन दक्षिणी शैली राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलकत्ता ग्रुप की स्थापना किस वर्ष हुई? फर्स्ट ऑप्शन है 1935, सेकेंड ऑप्शन है 1940, थर्ड ऑप्शन है 1943, फोर्थ ऑप्शन है 1948। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? फोर्थ ऑप्शन 1948।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलकत्ता ग्रुप की स्थापना किस वर्ष में हुई? फर्स्ट ऑप्शन है 1935, सेकेंड ऑप्शन है 1940, थर्ड ऑप्शन है 1943, फोर्थ ऑप्शन है 1948। तो इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो होगा थर्ड ऑप्शन 1943। जी हाँ, कलकत्ता ग्रुप को ग्रुप 1943 के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिकासो की पिकासो का विश्वविख्यात चित्र ग्वेर्निका किस शैली का है? फर्स्ट ऑप्शन है अति यथार्थवादी, सेकेंड ऑप्शन है घनवादी, थर्ड ऑप्शन है अभिव्यंजनावादी, फोर्थ ऑप्शन है तीनों। तो पिकासो का विश्वविख्यात जो चित्र है ग्वेर्निका वो तीनों से प्रभावित है। ठीक है, तीनों शैली से प्रभावित है, अति यथार्थवादी भी है, घनवादी भी है और अभिव्यंजनावादी भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घनवाद से प्रेरणा लेने के उपरांत निजी विशेषता वाले कलाकार का नाम बताइए। फर्स्ट ऑप्शन है ब्राक, सेकेंड ऑप्शन है ओजेनफेल्ड, थर्ड ऑप्शन है K S Kulkarni, fourth option है रामकुमार। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा रामकुमार। क्या हो जाएगा? रामकुमार। रामकुमार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मद्रास चोलमंडल क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है चोल प्रदेश की कमिश्नरी, सेकेंड ऑप्शन है चोल लोगों का समूह, थर्ड ऑप्शन है कलाकारों का एक गांव, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो मद्रास चोलमंडल क्या है? कलाकारों का एक गांव है। यहाँ थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कलाकार ने चोलमंडल की स्थापना करने में सर्वाधिक योगदान दिया? फर्स्ट ऑप्शन है देवी प्रसाद राय चौधरी, सेकेंड ऑप्शन है K C S Panikkar, third option है R V Bhaskaran, fourth option है कृष्ण खन्ना। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा K C S Panikkar. Second option सही हो जाएगा K C S Panikkar. Next question है, पाकिस्तान से आए विस्थापित कलाकार किस संस्था से जुड़े? फर्स्ट ऑप्शन है बॉम्बे ग्रुप, सेकेंड ऑप्शन है progressive artist group, third option है दिल्ली शिल्पी चक्र, फोर्थ ऑप्शन है प्रोग्रेसिव प्रिंटर्स एसोसिएशन। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दिल्ली शिल्पी चक्र। जी हाँ, पाकिस्तान से आए विस्थापित कलाकार जो है दिल्ली शिल्पी चक्र से जुड़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉम्बे ग्रुप के नेता कौन थे? फर्स्ट ऑप्शन है S D Jhapra, second option है के के हेब्बर, थर्ड ऑप्शन है V S Gaitonde, fourth option है हरकिशन लाल। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा के के हेब्बर। के के हेब्बर को बॉम्बे ग्रुप का जो है नेता कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैक के सचिव का नाम बताइए। तो पैक के सचिव का क्या नाम है, आइए ऑप्शंस देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है M F Husain, second option है मुल्क राज आनंद, थर्ड ऑप्शन है F N Souza, fourth option है एस के बाकरे। तो पैक के जो सचिव हैं उनका नाम है एफ एन सूजा। क्या है उनका पूरा नाम? F N Souza. F N Souza का पूरा नाम क्या है? फ्रांसिस न्यूटन सूजा। और एफ एन सूजा ने ही पैक का घोषणा पत्र जो है तैयार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस ग्रुप का नाम बताइए जिसकी पहली और अंतिम प्रदर्शनी उन्नीस ईस्वी में हुई। फर्स्ट ऑप्शन है progressive artist group, second option है ग्रुप 1890, थर्ड ऑप्शन है शिल्पी चक्र, फोर्थ ऑप्शन है कलकत्ता ग्रुप। तो वो ग्रुप का क्या नाम है? ग्रुप 1890। ग्रुप 1890 की जो है पहली और अंतिम प्रदर्शनी उन्नीस ईस्वी में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रुप 1890 को यह नाम देने के पीछे क्या कारण था? फर्स्ट ऑप्शन है यह 1890 में स्थापित हुआ, सेकेंड ऑप्शन है इसके 1890 सदस्य थे, थर्ड ऑप्शन है यह जिस भवन में स्थापित हुआ उसका नंबर 1890 था, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा कि यह जिस भवन में स्थापित हुआ उसका नंबर 1890 था। क्या था? 1890 था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घास का ढेर चित्रमालिका चित्रित करने वाले कलाकार का नाम है। क्या पूछ रहा है? घास का ढेर चित्रमालिका चित्रित करने वाले कलाकार का नाम है। फर्स्ट ऑप्शन है मानेट, सेकेंड ऑप्शन है मोने, थर्ड ऑप्शन है पिकासो, फोर्थ ऑप्शन है देगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा मोने, जिनका पूरा नाम Claude Monet. Next next question है, नव प्रभाववाद का प्रथम चित्र स्नान स्थल किसने बनाया? फर्स्ट ऑप्शन है जॉर्ज सोरा, सेकेंड ऑप्शन है रेनवा, थर्ड ऑप्शन है सिन्याक, फोर्थ ऑप्शन है सेजा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा जॉर्ज सोरा। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा।
जो नवप्रभाववाद का प्रथम चित्र है स्नान स्थल, वो जॉर्ज सोना सोरा ने जो है चित्रित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिव्यंजनावादी चित्रकला का प्रारंभ हुआ। फर्स्ट ऑप्शन है इटली में, सेकेंड ऑप्शन है जर्मनी में, थर्ड ऑप्शन है पेरिस में, फोर्थ ऑप्शन है फ्रांस में। तो इसका जो राइट आंसर होगा, अभिव्यंजनावादी चित्रकला का प्रारंभ जो है जर्मनी में हुआ है। यहाँ सेकेंड ऑप्शन जर्मनी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतिम भोज चित्र के चित्रकार का नाम है। फर्स्ट ऑप्शन है माइकल एंजेलो, सेकेंड ऑप्शन है रूबेंस, थर्ड ऑप्शन है Leonardo da Vinci, fourth option है बोत्तिचेली। तो इसका जो राइट आंसर होगा, अंतिम भोज के चित्रकार का नाम है लियोनार्डो दा विंची। अंतिम भोज को द लास्ट सपर भी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइकल एंजेलो थे चित्रकार, मूर्तिकार, वास्तुकार, तीनों। तो माइकल एंजेलो क्या थे? राइट आंसर हो जाएगा तीनों। माइकल एंजेलो क्या थे? चित्रकार भी थे, मूर्तिकार भी थे और वास्तुकार भी थे, वो सभी थे। यहाँ पर राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा फोर्थ ऑप्शन तीनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रख्यात चित्र वीनस का जन्म के चित्रकार हैं। फर्स्ट ऑप्शन है बोत्तिचेली, सेकेंड ऑप्शन है राफेल, थर्ड ऑप्शन है रूबेंस, फोर्थ ऑप्शन है वॉन डेर वाइडन। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा, वीनस के वीनस का जन्म के जो चित्रकार है वो बोत्तिचेली है। कौन है? सांद्रा बोत्तिचेली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लिश भूदृश्य चित्रकार हैं। फर्स्ट है रोनाल्ड्स, सेकेंड ऑप्शन है जॉन ओपी, थर्ड ऑप्शन है टर्नर, फोर्थ ऑप्शन है रेम्ब्रांट। तो इंग्लिश भूदृश्य चित्रकार जो है वो है टर्नर। यहाँ थर्ड ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, टर्नर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय चिंतन के अनुसार कला का प्रमुख लक्ष्य है। क्या कह रहा है? भारतीय चिंतन के अनुसार कला का प्रमुख लक्ष्य है। फर्स्ट ऑप्शन है हृदय स्पर्शी आनंद प्रदान करना, सेकेंड ऑप्शन है आंखों को सुंदर लगना, थर्ड ऑप्शन है इंद्रियों का संतुष्ट करना, फोर्थ ऑप्शन है जनजीवन की समस्याओं को प्रस्तुत करना। तो बताइए यहाँ राइट आंसर क्या हो सकता है? जी हाँ, यहाँ राइट आंसर है फर्स्ट ऑप्शन, हृदय स्पर्शी आनंद प्रदान करना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाट्यशास्त्र में भरत ने कितने भावों का विवेचन किया है? फर्स्ट ऑप्शन है बयालीस, सेकेंड ऑप्शन है छत्तीस, थर्ड ऑप्शन है उनचास, फोर्थ ऑप्शन है पैंतालीस। तो नाट्यशास्त्र में भरत ने कितने भावों का विवेचन किया है? तो उनचास भावों का विवेचन किया है। यहाँ थर्ड ऑप्शन उनचास जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन संगीतज्ञ किसकी प्रसिद्ध पेंटिंग है? फर्स्ट ऑप्शन है पिकासो, सेकेंड ऑप्शन है नंदलाल बसु, थर्ड ऑप्शन है माइकल एंजिलो, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका राइट आंसर है पेंटिंग है वो है पिकासो की। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा पिकासो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुबनी चित्रकारी भारत के किस प्रांत से संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन है बिहार, सेकेंड ऑप्शन है मध्य प्रदेश, थर्ड ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, फोर्थ ऑप्शन है हरियाणा। मधुबनी चित्रकला जो है चित्रकारी की जाती है मधुबनी भारत के किस प्रांत से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बिहार। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल सिंहासन पर जहांगीर के सत्तासीन होने के अवसर पर दरबार का दृश्य किस चित्रकार ने चित्रित किया था? फर्स्ट ऑप्शन है मंसूर, सेकेंड ऑप्शन है दसवंत, थर्ड ऑप्शन है मधु, फोर्थ ऑप्शन है अबुल हसन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अबुल हसन। जो मुगल सिंहासन पर जहांगीर के सत्तासीन होने के अवसर पर दरबार का दृश्य अबुल हसन ने चित्रित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपड़े पर चित्रित चित्रकला का मुख्य स्थल है। फर्स्ट ऑप्शन है जोधपुर, सेकेंड ऑप्शन है जयपुर, थर्ड ऑप्शन है उदयपुर, फोर्थ ऑप्शन है कोटा। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन जो है वो होगा उदयपुर। राइट आंसर हो जाएगा उदयपुर। कपड़े पर चित्रित चित्रकला का मुख्य स्थल जो है उदयपुर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांझी कला किस पर की जाती है? फर्स्ट ऑप्शन है कागज पर, सेकेंड ऑप्शन है भूमि पर, थर्ड ऑप्शन है कलसे पर, फोर्थ ऑप्शन है कपड़े पर। तो सांझी कला किस पर की जाती है? भूमि पर की जाती है। यहाँ सेकेंड ऑप्शन भूमि पर सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंजावुर चित्रकला का मुख्य विषय है। क्या कह रहा है? तंजावुर चित्रकला का मुख्य विषय है। फर्स्ट ऑप्शन है ग्रामीण जीवन का चित्रण, सेकेंड ऑप्शन है त्योहारों का चित्रण, थर्ड ऑप्शन है हिंदू देवी देवताओं का चित्रण, फोर्थ ऑप्शन है पशु पक्षी चित्रण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हिंदू देवी देवताओं का चित्रण। थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, हिंदू देवी देवताओं का चित्रण जो है तंजावुर चित्रकला का मुख्य विषय है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चित्र नीली रात के चित्रकार हैं। क्या कह रहा है? प्रसिद्ध चित्र नीली रात के चित्रकार हैं। फर्स्ट ऑप्शन है राम कुमार, सेकेंड ऑप्शन है पिकासो, थर्ड ऑप्शन है रजा, फोर्थ ऑप्शन है एम एफ हुसैन। तो यहाँ राइट जो आंसर है वो हो जाएगा एम एफ हुसैन। ये मकबूल फिदा हुसैन का चित्र है। ये नीली रात कहकर भी पूछते हैं क्वेश्चन पेपर में, तो कभी-कभी ब्लू नाइट भी कह करके पूछते हैं, तो दोनों आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदलाल बसु का जन्म कहाँ हुआ? नंदलाल बसु का जन्म कहाँ हुआ है? ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है बिहार, सेकंड ऑप्शन है बंगाल, थर्ड ऑप्शन है गुजरात, फोर्थ ऑप्शन है मध्य प्रदेश। तो नंदलाल बसु का जन्म जो है बिहार के मुंगेर जिले में हुआ था। कहाँ हुआ था? बिहार के मुंगेर जिले में हुआ था। और नंदलाल बसु का जन्म कब हुआ था? तो अठारह सौ बयासी ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आधुनिक भारतीय चित्रकार के रेखांकन पहली नज़र में ठोस काले विस्तार के रूप में दिखते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है राम कुमार, सेकेंड ऑप्शन है नंदलाल बसु, थर्ड ऑप्शन है जयराम पटेल, फोर्थ ऑप्शन है दयाबख्श चावड़ा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा थर्ड, जयराम पटेल। जयराम पटेल के रेखांकन जो है पहली नज़र में ठोस काले विस्तार के रूप में दिखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार ने किस कलाकार को कालिदास सम्मान से सम्मानित किया? फर्स्ट ऑप्शन है गुलाम शेख, सेकेंड ऑप्शन है एल राजपूत, थर्ड ऑप्शन है के जी सुब्रमण्यम, फोर्थ ऑप्शन है एन एस बेंद्रे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा थर्ड ऑप्शन के जी सुब्रमण्यम। जी हाँ, के जी सुब्रमण्यम को जो है मध्य प्रदेश सरकार ने सर्वप्रथम कालिदास सम्मान से सम्मानित किया था। और इनको यह पुरस्कार कब मिला था? तो उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में मिला था।
आप लोग ये बता सकते हैं कि मूविंग फोकस जो पुस्तक है वो किसकी है, क्या आप जानते हैं? जी हाँ, मूविंग फोकस जो पुस्तक है वो के जी सुब्रमण्यम की है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चंस जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असंबद्ध चित्रकार का नाम बताएं। फर्स्ट ऑप्शन है जामिनी राय, सेकेंड ऑप्शन है राम कुमार, थर्ड ऑप्शन है बी प्रभा, फोर्थ ऑप्शन है के एस कुलकर्णी। तो यहाँ असंबद्ध चित्रकार जो है वो है सेकेंड ऑप्शन राम कुमार। क्यों है ये असंबद्ध? क्योंकि जामिनी राय, बी प्रभा, के एस कुलकर्णी लोक कला शैली का इन पर प्रभाव है। इन कलाकारों पर जो है लोक कला शैली का प्रभाव है। और राम कुमार अमूर्त घनवादी शैली में कार्य करते हैं तथा ये मुख्यतः दृश्य का दृश्य जो चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। राम कुमार दृश्य चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चांद को देखकर भौंकता हुआ कुत्ता किस चित्रकार की कृति है? फर्स्ट ऑप्शन है पिकासो, सेकेंड ऑप्शन है M F Husain, third option है जॉन मीरो, फोर्थ ऑप्शन है सूजा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो option number three John Miro हो जाएगा। ये इन्हीं का चित्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर एस विष्ट किस कला महाविद्यालय के प्रधानाचार्य थे? फर्स्ट ऑप्शन है लखनऊ कला महाविद्यालय, सेकेंड ऑप्शन है J J school of art, third option है Bombay school of arts, fourth option है इनमें से कोई नहीं। आर एस विष्ट जो है वो लखनऊ कला महाविद्यालय के प्रधानाचार्य थे। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संस्कृति के चार लक्ष्यों में से किसके साथ चित्रकला का संबंध है? फर्स्ट ऑप्शन है धर्म, सेकेंड ऑप्शन है अर्थ, थर्ड ऑप्शन है काम, फोर्थ ऑप्शन है मोक्ष। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा धर्म। भारतीय संस्कृति जो है धर्म से संबंधित है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रण के धरातल में कितने आयाम होते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है दो, सेकेंड ऑप्शन है तीन, थर्ड ऑप्शन है चार, फोर्थ ऑप्शन है छः। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दो। चित्रण के धरातल के दो आयाम होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी वस्तु अथवा आकृति का माप स्वतंत्र रूप में कहलाता है। फर्स्ट ऑप्शन है प्रमाण, सेकेंड ऑप्शन है अनुपात, थर्ड ऑप्शन है आकार, फोर्थ ऑप्शन है तीनों में कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा प्रमाण। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन प्रमाण सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचतंत्र का फारसी अनुवाद है। फर्स्ट ऑप्शन है अमीर हमजा, सेकेंड ऑप्शन है चंगेज़ नामा, थर्ड ऑप्शन है नल दमन, फोर्थ ऑप्शन है अयार दानिश। तो इसका जो राइट आंसर होगा, पंचतंत्र का फारसी अनुवाद क्या हो जाएगा? अयार दानिश। यहाँ फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, अयार दानिश सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोगी मारा के चित्र बने हैं। फर्स्ट ऑप्शन है छत पर, सेकेंड ऑप्शन है लाल पृष्ठभूमि पर, थर्ड ऑप्शन है सफ़ेद पृष्ठभूमि पर और फोर्थ ऑप्शन है पीली पृष्ठभूमि पर। तो जोगी मारा के जो चित्र बने हैं वो छत पर बने हैं। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन छत पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीमबेटका गुफाएं अवस्थित हैं। फर्स्ट ऑप्शन है राजस्थान में, सेकेंड ऑप्शन है उत्तर प्रदेश में, थर्ड ऑप्शन है बिहार में, फोर्थ ऑप्शन है मध्य प्रदेश में। तो भीमबेटका गुफाएं कहाँ अवस्थित है? मध्य प्रदेश में अवस्थित हैं। ठीक है, भीमबेटका गुफाएं मध्य प्रदेश में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय लघु चित्रों की बूंदी शैली का उत्कर्ष किसके समय में हुआ? क्या पूछ रहा है? भारतीय लघु चित्रों की बूंदी शैली का उत्कर्ष किसके समय में हुआ? फर्स्ट ऑप्शन है राव छतर सिंह, सेकेंड ऑप्शन है राव भाव सिंह, थर्ड ऑप्शन है सवाई जय सिंह, फोर्थ ऑप्शन है राव उम्मेद सिंह। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन राव उम्मेद सिंह सही हो जाएगा। बूंदी शैली का उत्कर्ष राव उम्मेद सिंह के समय को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराजा संसार चंद इस शैली के चित्रकला के महान संरक्षक थे। फर्स्ट ऑप्शन है कांगड़ा, सेकेंड ऑप्शन है गढ़वाल, थर्ड ऑप्शन है बसोहली, फोर्थ ऑप्शन है गुलेर। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कांगड़ा। कांगड़ा शैली का जो चरमोत्कर्ष काल है वो राजा संसार चंद का समय है। राजा संसार चंद के शासन काल को ही कांगड़ा शैली का सर्वोत्कर्ष चरमोत्कर्ष काल माना जाता है। ठीक है, इस वीडियो में UPTGT ART 1999 के सारे क्वेश्चन जो है सॉल्व हो गए हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में आगे के क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व करवाएंगे। Okay, thank you.